गूद मॉर्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी आई होप सभी ठीक होंगे तो प्रिविएस वीडियो में हमने बौध धर्म पूरा पढ़ लिया था अब हम उससे रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट अब्जेक्टिव किस्चन्स सॉलो कर लेते हैं ठीक है इन अब्जेक्ट जरूर देखेगा धन्यवाद पहला क्यूस्ट्न बौध धर्म का संस्थापक कौन थे तो बिलकुल आपको इसका आन्सर पता है बौध धर्म के संस्थापक गोतम बुद्ध थे ठीक है नेक्स्ट क्यूस्टिन गोतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था तो इसका आंसर आजाएगा गोतम बुद्ध का जन्म 563 इसापूर वो हुआ था गोतम बुद्ध का जन्म इस्थान का नाम क्या है? तो गोतम बुद्ध की जन्म इस्थान का नाम अगर आपने प्रिविएस वीडियो मेरा देखा है तो आपको पता होगा कि उसका नाम कपिल वस्तू की लुम्बिनी है ठीक है ये नेपाल में स्थित है अगला क्यूस्चन किसे लाइट ओफ एसिया कहा जाता है तो ये भी मैंने आपको बताया था कि लाइट ओफ एसिया महात्मा बुद्ध को कहा जाता है सी आंसर रहेगा इसका नेक्स्ट क्विस्टिन गोतम बुद्ध के बच्पन का नाम क्या था तो बिल्कुल ये भी मैंने आपको बताया था कि गोतम बुद्ध के बच्पन का नाम सिध्धार्थ था गोतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? तो ये भी आप लोगों को पता होगा कि गोतम बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था Next question, Goetam Buddhya की मा का क्या नाम था? तो ये भी मैंने आपको बताया था कि Goetam Buddhya की मा का नाम Maya Devi या Mahamaya था Next question, Goetam Mahatma Buddhya के सोतेली मा का नाम क्या था? तो उनकी सोतेली मा का नाम या फिर उनकी धाय मा का नाम प्रजापती गोतमी था नेक्स्ट क्यूस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ठीक है? और उनके गोडे का नाम झंदक था, ये अच्छे से हमने समझाता next question गोतम बुद्ध कितने वर्श की अवस्था में गरत्याक कर सत्य के खोज में निकल पडे थे तो गोतम बुद्ध 29 वर्श की अवस्था में गरत्याक दिया था उनोंने next question सिधार्थ के गरहत्याक की घटना को बोध्ध धर्म में क्या कहा जाता है तो सिधार्थ के गरहत्याक की घटना को महाभी निश्क्रमन कहा जाता है नेक्स्ट क्यूस्ट बुद्ध ने अपना प्रथम गुरू किसे बनाया था तो बुद्ध ने अपने प्रथम गुरू अलार कलाम को बनाया था ठीक है? Next question बुद्ध ने अपने प्रथम गुरू से कौन सी सिख्छा प्राप्त की? तो इसका अंसर रहेगा सांख्य दर्शन सांकि दर्सन के बहुत बड़े विद्वान थे अलार का लाम रिसी गोतम बुद्ध के दूसरे गुरू का नाम क्या था? तो गोतम बुद्ध के दूसरे गुरू का नाम रुद्रक था Next question 35 वर्स की आयू में बिना अन जल गरहन किये अधुनिक बोध गया में निरंजना या फल्गु नदी के तट पर पीपल के व्रक्ष के नीचे कितने वर्स की कठीन तपस्या के बाद बुद्ध को ग्यान की प्राप्ती हुई? तो इसका आंसर आजाएगा 6 वर्स ठीक है ज्यान प्राप्ती के बाद सिधार्थ को क्या कहा गया? तो ज्यान प्राप्ती के बाद सिधार्थ को गोतम बुद्ध तथा तथा गत दोनों कहा गया ए वो भी दोनों Next question, गौतम बुद्ध को किस रात्री के दिन ग्यान की प्राप्ति हुई, तो इसका आंसर आजाएगा, वेशाख पुर्निमा, वेशाख पुर्निमा को ने ग्यान की प्राप्ति हुई थी, Next question, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहा दिया था? तो गोतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सार नाथ में दिया था ठीक है नेक्स्ट क्यूस्ट उपदेश देने की इस घटना को क्या कहा जाता है तो इस घटना को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है ठीक है धर्म चक्र प्रवर्तन next question महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को किस भासा में दिया था तो महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश को पाली भासा में दिया था ठीक है next question बौध धर्म के त्रिरतन कौन कौन से है तो आप लोगों को बिल्कुल पता होंगे बुद्ध धर्म में प्रिविष्टी को क्या कहा जाता है यानि अगर आप बुद्ध धर्म में सामिल होना चाहते हैं तो उसे उपसंपदा क्या कहा जाता है उपसंपदा कहा जाता है बुद्ध के अनुसार देवतागन भी किस सिध्धान्त के अंतरगत आते हैं तो कर्म सिध्धान्त के अंतरगत आते हैं Next question बुद्ध ने त्रश्ना की घटना को क्या कहा है तो इसका आंसर आजाएगा निर्वान बुद्ध ने त्रश्ना की घटना को निर्वान कहा है ठीक है Next question बुद्ध के अनुयाई कितने भागों में बटे थे तो बुद्ध के अनुयाई दो भागों में वटे थे ग्राष्ट और भिक्चुक ठीक है next question जिस स्थान पर बुद्ध के ज्ञान की प्राप्ति की थी वह स्थान क्या कहलाया तो वह स्थान बोद गया कहलाया next question महात्मा बुद्ध की मृत्यू कहां हुई थी तो महात्मा बुद्ध की मृत्यू कोशी नगर में हुई थी, आपको पता है कि यह मलो की राजधानी थी Next question, महात्मा बुद्ध की मृत्यू कब और कहां हुई, तो कहां हुई और कब हुई, तो कब हुई, तो यह 483 इसापूर्व में इनकी मृत्यू हुई थी नेक्स्ट क्यूश्चन महात्मा बुद्ध की घटना मृत्यू की घटना को बोध धर्म में क्या कहा गया है तो महात्मा बुद्ध की मृत्यू की घटना को बोध धर्म में माहा परी निर्वान कहा गया है ठीक है आप इसे स्थोर पर याद रखेगा बहुत important question है प्रतम बोध संगिती किसके सासनकाल में हुई थी तो ये आजात सत्रु के सासनकाल में हुई थी ठीक है next question दुती बोध संगिती किसके सासनकाल में हुई थी इसका अंसर रहेगा कालाशोक कालाशोक के सासनकाल में दु सासनकाल में त्रती बोध्य संगिती हुई थी ठीक है next question चतुर्त बोध्य संगिती किस के सासनकाल में हुई थी तो चतुर्त बोध्य संगिती कनिश्क के सासनकाल में हुई थी जो कि कुंडल वन कास्मिर में हुई थी ठीक है next question प्रतम बोध्य संगिती कहां हुई थी तो प्र तृतिय बोध्य संगिती कहां हुई थी इसका अंसर आजाएगा पाटली पुत्र नेक्स्ट क्यूश्चन चतुर्थ बोध्य संगिती कहां हुई थी तो इसका अंसर आजाएगा कुंडलवन कश्मीर में ठीक है नेक्स्ट क्यूश्चन बोध्य धर्म को अपनाने वाली प्रथम महिला कौन थी तो इसका अंसर आजाएगा प्रजापती गोत्मी यही महत्मा बुद्ध की धायमा थी और सोतेली मा भी भारत से बाहर पोध्ध धर्म को फेलाने का स्रे किस राजा को जाता है तो इसका अंसर आजाएगा अशोक अशोक ने अपने पुत्री संगमित्रा और पुत्र महेंद्र को बोधी व्रक्ष लेकर सबसे पहले स्री लंका भेजा था ठीक है नेक्स्ट क्यूस्ट बोध का परमधर्म लक्ष है तो इसका अंसर आजाएगा निर्वान निर्वान आप लोगों को पता होगा इसका अंसर भी नेक्स्ट क्यूस्ट धार्मिक जुलूस की सुरुवात सबसे पहले किस धर्म से सुरु की गई तो इसका अंसर है बोध ठीक है बोध धर्म से सबसे पहले धार्मिक जुलिस की सुरुवात की गई है नेक्स्ट क्यूस्ट गोतम बुद्ध के जन्म का प्रतिक क्या है तिनके जन्म का प्रतिक कमल वसांड है ठीक है नेक्स्ट क्यूस्ट गोतम बुद्ध के गरहत याक का प्रतिक क्या है तो इसका अंसर आजाएगा अश्व ठीक है नेक्स्ट क्यूस्ट गोतम बुद्ध के महा बोधी का प्रतिक क्या है तो इसका अंसर आजाएगा बोधी व्रक्ष यानि पीपल का व्रक्ष गोतम बुद्ध के प्रथम उपदेश का प्रतीक क्या है? तो इनके प्रथम उपदेश का प्रतीक धर्म चक्र है और इनके प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है याद रखिएगा आप दोस्तों गोतम बुद्ध के निर्वान का प्रतिक क्या है तो इनके निर्वान का प्रतिक इनके पदचिन है ओके नेक्स्ट क्यूश्चन सुत्थ पिटक में क्या संकली थे तो इसका अंसर आजाएगा बुद्ध के धार्मिक उपदेश ठीक है इसका अंसर आजाएगा बुद्ध संग के नियम ठीक है नेक्स्ट क्यूश्चन अबिधम पिटक में क्या संकली थे तो इसका अंसर आजाएगा बुद्ध के धार्मिक उपदेश ठीक है तो यहाँ पर 51 क्यूश्चन हमने बुद्ध धर्मस से रिलेटेट डिसकस किये हैं इस इसके अलावा भी अगर आपको लग रहा हो कि कोई सा क्यूश्चन आपको नहीं आ रहा है उससे रिलेटेट तो आप कमेंट में उस क्यूश्चन को लिखिए हम इसका आंसर देंगे ठीक है और हम हर टोपिक जैसे ही खतम होता है तो इसके इसी प्रकार से सारे